हेलो एवरीवन, जैसा कि आप सभी जानते हैं CUET का दौर चल रहा है और सभी अभ्यर्थी अपनी इस तैयारी में लगे हुए हैं। लेकिन आप यहां पर देख सकते हैं कि जगदीश कुमार जो कि UGC चेयरमैन हैं, उन्होंने एक ट्वीट किया है, उस पर गौर फरमाइएगा। उन्होंने ट्वीट किया है, अलर्ट, कहीं आपकी यूनिवर्सिटी फेक तो नहीं, एडमिशन से पहले देख लें UGC की ये लिस्ट। UGC ने जितनी फेक यूनिवर्सिटीज़ हैं उनकी लिस्ट डाली हुई है, मैं अभी आपको वह लिस्ट दिखाती हूँ। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग UGC हर साल इस सूची में नए नाम जोड़ता है। इस लिस्ट में देश के सभी फर्जी विश्वविद्यालयों के नाम हैं। हम आपको यहाँ उनकी लिस्ट दे रहे हैं। UGC की ओर से फर्जी घोषित नामों में दिल्ली की ही आठ विवि संस्थान हैं। झारखंड का नाम इस सूची में नहीं है। UGC ने सभी विद्यार्थियों, अभिभावकों को इस बारे में जागरूक करने और सचेत रहने की सलाह दी है। यहाँ देखें कि देश के कौन-कौन से विश्वविद्यालयों को फर्जी घोषित किया गया है। ये वो लिस्ट है जो UGC ने, अ, फर्जी विश्वविद्यालयों की लिस्ट बनाई है। ये है All India Institute of Public and Physical Health Science, State Government University, office K H number 608, 609, प्रथम तल संत। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, मैं पूरा डिटेल में पढ़ती रहूँगी तो बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें और अवेयर रहें कि इन जो UGC ने अपनी फर्जी विश्वविद्यालयों की लिस्ट डाली है उससे दूर रहें और अपने बच्चे का एडमिशन अच्छी यूनिवर्सिटी में कराएं। और हाँ, अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि चाहे UGC हो, एजुकेशन हो, भर्तियां हों, वैकेंसीज हों, आप मेरे चैनल पे देखिएगा, उससे रिलेटेड ही सारी वीडियोस पड़ी हुई हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं Indian Institute of Science and Engineering, Vishwakarma Open University for Self Employment India, Rozgar Seva Sadan, ये सारी, अ, उसके नाम, ये लिस्ट अभी तक चली हुई है। इसलिए मैं कह रही हूँ कि आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, लिस्ट अपने पास रखें और इनमें से किसी भी यूनिवर्सिटी में अपने बच्चे का एडमिशन ना कराएं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए thank you and please subscribe, like, share ज़रूर करें। Thanks and thanks for watching.